सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल संजीव मिस्रा को और प्रेस कर ये बेल आइकॉन पर हर तरह के विडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों पस्चिमी उडिसा में सिचुएटेड कांटा वांजी टाउन बलांगीर जिले का एक प्रमुख नगर है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है संजीव और आप देख रहे हैं संजीव मिस्रा योट्यूब चैनल दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको मैं कांटा वांजी सहर के बारे में बताऊंगा तो भी ना स्किप किये बने रही है हमारे साथ वीडियो के पूरे लाश्ट तक क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको कांटा वांजी सहर की हर छोटी बड़ी बाते जिससे साथ अभी तक आप अम जानते जानने को मिलेंगी दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नोचे मौजूद इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो चलिए दोस्तो करते हैं दोस्तों कांटावांजी उडिसा राजे के बलांगीर जिले का एक टाउन और नोटिफाइड एरिया कमेटी है कांटावांजी सहर में कौसली और संबल पूरी भासा का प्रयोग मुख्य रूप से किया जाता है 2011 के सिंसस के अनुसार कांटावांजी टाउन का टोटल पॉबुलेशन 21,819 है जिसमें मेल पॉबुलेशन 11,258 और फीमेल पॉबुलेशन 10,561 है धर्म के आधार पर बात करें तो कांटावांजी टाउन में हिंदू 92,37 पृतिशत मुसलिम 3,8 पृतिशत क्रिश्चन 1,20 पृतिशत और अन्य धर्म के 2,6 पृतिशत लोग रहते हैं बात अगर साक्षर्ता दर की करें तो कांटावांजी टाउन साक्षर्ता दर के मामले में उडिसा के टोटल साक्षर्ता दर से भी आगे है यहां का साक्षर्टादर 78.53 प्रतीशत है जिसमें से पूर्सों की साक्षर्टादर 72.87 प्रतीशत और महिलाओं की साक्षर्टादर 70.32 प्रतीशत है कांटाबाजी सहर में कई सारे स्कूल्स और कॉलेज़ हैं जहां स्कूलों में मुस्कान इंटरनेशनल स्कूल, कांटाबाजी लॉइन्स पबलिक स्कूल, संत जेविर्स हाई स्कूल, सरस्वती सिसु विद्यामंदिर जबकि कॉलेजों में केवी कॉलेज और विमेंस कॉलेज समेत कई सारे लाजवाब सिक्षान सास्थान सामिल है बात अगर ट्रांसपोर्ट की करें तो कांटावांजी रेलवे स्टेशन विजय नगरम और रायपूर में लाइन में अवस्थित एक बेहद ही महतपून रेलवे स्टेशन है यहां से गुजरने वाली लगभग सभी ट्र अगर सडक मार की करें तो कांटावांजी से एस एच बेयालिस गुजरती है और आसपास के सहरों से यह सहर बड़ी ही अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है दोस्तों कांटावांजी टाउन के नस्दीक घूमने लायक स्थानों में पटनागड और रानीपूर जडियल जैसे लाजवाब स्थान सामिल है एकनॉमिक लिहाद से कांटावांजी सहर आसपास के ग्रामिन छेत्रों के लिए एक बिजनेस सेंटर माना जाता है कौटन और धान यहां के मुख्य फसल में सामिल है जिन्हें सरकार और नीजी खरीदार को बेच कर यहां के लोग अपना जीवन सेंटर माल यहां के लोगों के बीच आकरसन का केंदर है क्योंकि यहां पर एक ही चत के नीचे आपको सारी वस्तुएं पलब्द हो जाती हैं तो दोस्तों कांटावांजी सहर आपको कैसा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो वी चैनल पर नई आए हैं और आगे वी इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो इस लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही बेल आइकोन को जरूर प्रेश करें दोस्तों अगर आप हमारे वीडियो फेस्बूक पर देख र आपका धन्यवाद